हेलो स्टूडेंट्स, तोडे वी आर गोएंग तू डिसक्स एन इंपर्टेंट लॉट टॉपिक दपंजाब आम्स ओर्डिनेंस 1965 यह एक नुबर 20 है 1965 का जिसका नाम है दपंजाब आम्स ओर्डिनेंस 1965 आज हम इस लॉट को डिसकस करेंगे जिसके कॉंटेंट्स चेप्टर नुबर वान में प्रेलिम्नरी है शॉट टाइटल, एक्सेंट और कॉमेंट्समेंट, एक्सेप्शन और डेफिनेशन, चेप्टर नुबर टू डील्स विज सेल और डिस रिपेर, चेप्टर थ्री ट्रांसपोर्ट, चेप्टर फाइव इसको पढ़ते हैं, पंजाब आम्स ओर्डिनेंट्स नाइंटिन सिक्स्टी फाइव, एट जुन निस्टो पैंसट को, इस वाज इंप्लिमेंटेड अच्छा, एन एक्ट तो कॉंसॉलिडेट और अमेंड दे लौ रिलेटिंग तो दे सेल, ट्रांसपोर्ट, बेरिंग और पुजेशन अफ आम्स, एम्मिनिशन और मिलिटरी स्टोर, असले की सेल के लिए, उसके ट्रांसपोर्ट के लिए, उसके कबजे के लिए, और किसी और दूसरे असकरी जखायर के सेल, कबजे और उसके ट्रांसपोर्ट के लिए, इस कानून को मेंड करने के लिए, और इसको consolidate करने का यह इसका प्रियंबल है जैसा कि नीचे वाज़ होता है कि इस कानून को बनाने का मकसद असकरी जगाइर military stores असला और यह हत्यार वगारा की जो sale, transport और उनके कबजे के हवाले से जो कानून है उसको regulate करने के लिए बनाए गया है इस पूरे कानून में आगे बता जाएगा क्यासले को sale कैसे किया जाएगा कैसे sale नहीं किया जा सकता इसको एक जगा से दूसरे जगा कैसे मुंतकिल किया जाएगा इसकी मुंतकिली को हकूमत और कौन शखस इसको रोक सकता है कौन इसको कबजे में रख सकता है और उस कबजे में रखने के लिए क्या शरायत होंगी यह तमाम आगे कानून आपको बिताता जाएगा इस हमली जो थी वो सेशन में ना होने के वज़े से गवर्नर आफ दे वेस्ट पाकिस्तान इस हमली सेशन में ना होने के बावजूद गवर्नर ने इसको ओर्डिनेंस की शेक्व में कानून का दर्जा दिया नो दिए और फोर इन एक्सराइब पावर कॉन्फोर्ड ओन हिम बाए क्लाउस वन अफ आर्टिकल सेवंटीन इस पाकिस्तान आपावर्नर ने इसको ओर्डिनेंस मारा एक्सराइब ने रही हूं अब च्राइब पर पॉरड पॉरे पंजाब पर रही हूं रही हूं exception. Nothing contained in this ordinance shall apply to sale, transport, wearing or possession of arms, ammunition or military stores by order of the government or the federal government or the public servant or a member of any non-regular force of the government or the federal government in the course of his duty as such public servant or manner. इस कानून के अंदर जो भी लिखा गया है वो लागू ना होगा किन के ओपर? हकुमत वक्त के हुकम से public servant के ओपर और member of any of the non-regular force of the government ये government के कुछ non-regular force of fighting forces होती है ये जो है उनके ओपर लागू नहीं होगा वो असले को sale कर सकती है ये जगा से दूसरे जगा ले जा सकती है ये उनको exception दी गई है ताके वो system जो है वो एक तर्टीब के साथ चलता रहा है comment कर सकती है ये खास इलाकों के अंदर ये exception दे सकती है और खास time के अंदर definition in this ordinance unless the context otherwise requires the following expression shall have the same meaning hereby respectively assigned to them that is to say अगर स्थाको सबाग कोई दीगर चीज मुतकाजा नहीं करता तो इन चीजों के जो definitions है इनके जो meanings हैं वो जो दिये गे हैं यही तसवर किये जाएंगे ammunition includes ammunition में क्या क्या आता है ammunition of all types for light and heavy automatic weapons, revolvers, pistols, rifles, carbines, muskets and shotguns इस के अंदर ammunition के अंदर असले के अंदर असला बारूद के अंदर तमाम किसम का automatic semi-automatic revolvers, pistols, rifles वगरा आती हैं, carbines, muskets and shotguns वगरा ammunition construed and modified for firing projectiles और gas और smoke container धूँए और gas के जो हैं वो containers modified और construed firing projectiles यह बनाए जाते हैं जिनके अपर बदूकों को वक्सर और rocket launchers को लोड करके fire किये जाता है gun wads, gun flints, percussion caps, fuses, friction tubes and detonators यह गोली ही जो होती है जिसको हम वो कहते हैं gun wad और उसका जो पिछला हिसा होता है वो और fuses वगरा friction वगरा tubes यह जो आपका जो empty गोली होती है उसके part है all types of grenades, bombs, rockets, mines and fuels for flame throws और यह आदशी असले को बनाने के दुराने एक खास किसम के fuels होते हैं जो एक खास किसम के शोलादार जो है वो दमाका पैला करते हैं यह इस किसम के fuels होगरा भी है all types of explosive, fulminating materials and propellants including all types of specially designed for torpedo operation and depth charges आपको पता कि जेरे आपको और समंदर में और torpedo operation के लिए जो material यूज होता है वो भी ammunition के अंदर शामिल है जिसमें explosive है, fulminating materials है, propellants है all parts of ammunition but does not include lead, sulfur और salt peter इसमें जो है, sulfur, sisa जिसे हम lead कहते हैं और salt peter जिसमें कलमी शुरा और वगरा है, यह ammunition में नहीं आते है arms includes, arms गेंदर किया जी, cannon, top, fire arms of all types, आथियांसला हर किसम का, such as light and heavy automatic and semi-automatic weapons, rifles, carbines, muskets, shotguns, weather, single or double barrel, revolvers, pistols and appliances, the object of which is to silencing of the fire arms, और इस किसम के appliances है, जो उनका मकसद जो है, आथियांसले की आवाज को दबाना और कम करना है, जब इसको fire किया जाता है, air pistols, हवाई, जो है, वो पिस्तॉल, जो हवा के एक खास mechanism के उपर वो चलता है, by not, swords, sword sticks, तलवारे वगरा, daggers जो चुरे वगरा, knives, with blades of four inches, challenge का वो लेड़ वाला जो रह रह रहा हो चाकू, और more, but not kitchen knives, यह जो kitchen में यूज होते हैं, चाकू गरा यह इसमें शामिल नहीं होते, और flink knives, irrespective of side and blade, एक खास mechanism का flick knife है, जो के जिसका blade के size matter नहीं करता, यही तो अपके अंदर आती हैं सारी चीज़ है, flame throwers of all types, all carriages, platforms and appliances for mounting or transporting cannon, यह जो तोब को चलाने के लिए खास में प्लेटफार्म हैं, mounting or platform है, carriages हैं, यह भी आपके इसमें cannons के अंदर आती हैं, part of cannon, all parts of cannon are included in the definition of cannon, government means the government of Punjab, flick knife means a knife which has a double blade, which has a blade which opens automatically by hand pressure applied to a button, खास में के बटन लगा होता है, जो ही अब दे बाते हैं, तो वो आगले से तेजी के साथ है, चुरी निगल गाती है, spring or other device, वो बटन हो सकता है, spring हो सकते है, एक अदर device हो सकती है, in or attached to it, the handle of the knife, and includes any knife which has a blade which is released from the handle, or sheath, therefore of the force of gravity, force of gravity वसे निकल सकता है, और by the application of centrifugal force, आप उसको दाएं बाएं, जब जोर से जटका देंगे, तो एक खास किसम का तेजी के साथ आगए, जो तेज धार चाकू निकल के आगए आगए आएगा, अच्छा, centrifugal force which when released is locked in the place by means of a button, जो ही आप उस force को खत्म करेंगे, तो वो आपने original position restore कर जाएगा, spring level or other device, license means license granted under this ordinance, military store means the store with the federal government made by notification in the official government declared to be military store, military store से मुराजिय है कि जो हकूमत पाकिरस्तान फटील गवर्मेंट इसको military store declare करेंगे, वो असकरी जखायर कहलाएंगे, rules means the rules of the disordinates, government made by notification in the official official declare any article or substance not specified in class A or class B or class C of subsection 1, 2B as the case may be, ammunition arms or fire cannons are for the purpose of this section, substance said be deemed to be specified in subsection clause A and B and C, अब आपको बता है कि subsection 1 के अंदर, subsection 3 के subsection 1 के अंदर A, B, C जो clauses है, जो चीज़े हैं इसमें ammunition artillery और इसमें canons अगरा है, अगर इन चीज़ें के अंदर government कोई नया अदाफा करना चाहा है, कुछ अधर चीज़ को कहें कि ये भी ammunition cannon और arm का हिसा होगा, तो वो भी इन चीज़ें का हिसां सबर दी जाएंगे, कोई शक्स क्या नहीं करेगा, नहीं बेचेगा, ना उसको रखेगा, ना आफर करेगा, ना उसको एकस्पोज करेगा सेल के लिए, और किसी को दुर्फ करने के ओफर नहीं करेगा, एकसेप्ट अंडर लाइसन्स, मासिवाए कि उसके पास लाइसन्स हो, इन दा मैनर उस तरीका कार पे जिसके जो लाइसन्स के अंदर लिखा गया है, और उस हद तक ही वो उसको करने का मजास होगा, जितना उसको लाइसन्स के जरीए इंपावर किया गया है, अगर किस शखस के पास कानूनी असला हो, तो इस चानून के अंदर और स एक New intentions के नहीं क्पा जिखा गया, जो किज शखस को उसके बेचने سے जसे रोके उस शक्स को कोई इसको खूरी दने का मजास हो मिसाल के तो नोर्फ कोई आपना आसला किसी ऐसे डिसेबल शक्स को ब्लाइंट श़क्स को नहीं बेश सकता क्योंकि वो किसी वो क्या है वो पोसेस करने को उसको किसके लिए लिजिबल नहीं है तो आप बेच सकते हैं आपके पास असला कानूनी होना चाहिए और जिसको आप बेच रहें उसको वह भी क्वारिफिकेशन पर पूरा उतरना चाहिए अगर आपने अपना कानूनी हेसला किसी को ट्रांसफर किया है बेचा है तो आप फॉरन उसका जो है वो डिस्टेक ओरिनीशन ओफिसर को यह पूलिस इंचार्ज जो है इंचार्ज स्टेशन आप पुलीस टेशन है उसको आप उस शक्स को नाम उसका अडरेस और अपने सेल की टाइम औड प्लेज अंड डेट बताएंगे यह section 4 ने कहा है unlicensed sale or repair अपने sale कैसे करना एक तो आप sale नहीं कर सकते अप उसी हद तक sale कर सकते हैं जिस हद तक license आपको इजाज़ देता है आप नहीं repair कर सकते हैं जिस हद तक उतनी हद तक repair कर सकते हैं और अगर आपने बेचा है तो आप उसका ये जो आपका sale का agreement हुआ आप फॉरण उसको police in charge के officer in charge आप नेरेस police station के notice में ले के आएंगे या आप उसको district coordination officer के notice में as early as possible आप उसको लेंगे. चैप्र मेर 3 है transport power to prohibit transport government may from time to time by notification in the official government may regulate or prohibit the transport government transport की जज़ दे के उसको regulate कर सकते है government totally उसको prohibit कर सकते है transport को of any description of arms किसी भी किसम कैसले को ammunition को गोला बारूद को military stores बसकरी जखायर को over the whole of the province पूरे सुबे के लिए or any part thereof या सुबे के किसी हिसे हिसे के में whether altogether मुकमल कुली तोर पर are accepted under license या license के ज़री जज़ दे दे के सुबे के इस हिसे में उसके फलाँ जिले में इस हद तक के इस किसम का इसला आप बेच खरी सकते हैं उसको आगे पीछे मुव कर सकते हैं and to the extent and in the manner prescribed permitted by such license गवर्मेंट अब तीन चार चीज़ ने बताती है आपक इसको आप इसे एरिये में इसको ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं एक स्क्षिंशन के इसमें आता है रेंद में पावर तो इसके पास के वह तलाशी के लिए पोस्ट जो है वह इस्टेबलिश कर सकते हैं कि गवर्मेंट में एट एनी प्लीस अलाउंग बाउंडरी लाइन अफ प्रॉविंस एट सच डिस्टेंस विदिन सच लाइन एज डिम्स एक्सपीडियंट आपको पता है कि हर सुबह की जब एक सुबह सब दूसरे सुबह मेंटर होते हैं तो वहां चेक पोस्टें होती है जहां पर अक्सर तलाशी बिला लिए जाती है यह एक बिस्टिक से अब दूसरे डिस्टिक में दाखिल होते हैं तो यह गवर्मेंट के प्रिरॉगेटिव एट इस पावर अफ़ गवर्मेंट पोस्ट कि वह किन लाइन गोपर मेंगे कितना डिस्टेंस होगा यह गवर्मे प्रिकेज और कंटेनर इन ट्रांसिट में बी स्टॉप एंड सर्च फर आम्स अमुनिशन और मिलिटरी स्टॉर्स बाइन ओफिसर इंपावर्मेंट इन इस बहाफ बाइनेम और इन दे वर्चॉ फिस ऑफिस अब गवर्मेंट क्या कर सकती है इस ट्रोटल सेक्शन का जो है कोई वेसल है कुछ भी है कुछ शक्ती पयादल है मोटरस राइफल पे है कम इन इसको रॉक सकते किए उस में भी जिस अब उन बंदों का आरेस्ट है जो के असला ले जाते हुए देखे जाएं या जिनके बारे में शुबह हो when any person is found carrying or conveying any arms, ammunition or military store whether covered by a license or not in such manner or under such circumstances as to afford just grounds of suspicion that the same are being carried or conveyed by him with intent to use them or that the same may be used for any unlawful purpose. Any person may without warrant apprehend him and take such arms, ammunition or military stores from him. अब इसमें ये है जी अगर कोई शक्स असला ले जाता देखा जाए या उसके बारे में शुबह हो के वो असला लेके जा रहा है चाहे वो लाइसंस या जा रहा है या गार लाइसंस या जा रहा है वो इस मैनर में लेके जा रहा है जिससे ये लगता है कि ये इसको गैर कानूनी काम के लिए इस्तमाब कर सकते है तो ऐसे असले को कोई भी शख्स यो है वो जबिख कर सकते है और उस शिक्स को गरिफ़तार कर सकता है जिसके पास या असला मॉझूद हो अगर कोई प्राइबट परसन ये काम करेंगा अगर वो कोई तीसा परसन है तो फिर वो क्या करेगा उसने जो बंदे को ग्रिफतार किया है और असले को अपने कबजे में लिया है अगर इस किसम के जो भी इस खास बकड़े गए है और असला कबजे में लिया गया है पुलिस के जरीए तो पुलिस की जिम्मेदारी है कि फौर और उनको जा है वो मेजिस्ट्रेट के आगे ले और जितना वो तरीका जो लाइसंस के अंदर लिखा गया उस तरीके को अख्तियार करते हुए वो आम्ड हो सकता है ऐसा कोई भी शक्स जाता हुआ आम्ड विदाट अ लाइसंस जिसके पास लाइसंस नहीं है और इस कानून की वो खिलाफ वर्जी कर रहा है जो उसको डिसाम किया जा सकता है उसको कोई बंद मैजिस्ट्रेट को पुलिस अफिसर जिसको गवर्मन ने इमपावर किया है वो इसको डिसाम कर सकता है उससे असला ले सकता है वापस अगर कोई रूल्स में अगर कोई रिटन अथर आथर आथरिटी के जरीए वो उसको इजाज़त दी गई है फिर ये चीज़ें लागो नहीं होगी Section 9 आजाएं जी Unlicensed Possession of Arms No person shall have it in his possession or under his control Any arms or any ammunition or military store except under license in the manner and to the extent permitted thereby In certain cases arms to be deposited at police station or with licensed dealers बासका थालात ऐसे होते हैं कि आपको कहा जाता है कि आप या तो यह असला पुलिस स्टेशन में जमा करुआएं या हकूमत ने जिन लोगों को डिलर्स को लाइसंस दिया हुआ है तो या आप उनके बास जमा करा दे मों कौन से कौन कौन से सूर्थ में होनी की बियान की गई है एनी परसन पॉजेसिंग आम अम्मूनिशन और मिलिटरी स्टोर्स दिपोजेशन वेर और आफ हैं इन कांस्टिक्वेंट्स अफ दे कैंसलेशन और एक्स्वारी और लाइसंस और अदर्वाइस अब मिसाल के दोर पर आपक कैंसल कर दिया है उसकी उन एक ख़वार में श्यार दिया कि आईसे तमाम असले का लाइसंस कैंसल हो चिपके हैं अब आप क्या करेंगे जब आपके पास असले है तो उसमें लिखा होगा कि आप इसको जो है अपने नेरेस्पॉलिस्टेशन में जमा कराएं या लाइसस अस अफिसर इंचार्ज अपनेरेस्पॉलिस्टेशन और एट इस ऑप्षिन और सब्जेक्ट तो सच कंडिशन अज गर्मेंट में बाइ रूल्स प्रिसक्राइब विदा लाइसंस डीलर या गर्मेंट बता सकती है कि आप इनको लाइसंस डीलर को भी दे सकते हैं इसलब प्रो रिन्यूवल के लिए अब आपको एक महीने का वक्त अजाफी मिल जाएगा के अब इसको फड़ते हैं इसको प्रोवाइड दैट विए वन मान्थ विदिन वन मन्थ एक्स्वाइरी अफ लाइसंस अन एप्लिकेशन फार इट्स रिन्यूवल हैजिस्टर पोस्ट और बाइ लाइसंस हैज बीन रिन्यूड और इट्स रिन्यूवल रिफ्यूजड आज आपके असले का लाइसंस खत्म हो चुका है आपने आज यह एक अप्लिकेशन दी है कि इसको रिन्यूव किया जाए अब आथार्टी उसको डिसाइड करने में दस दिन लेती है तो दस दिन का व अब आम्नेशन और मिलिटर स्टोर है वें डेपोजिटेड अंडर सब्सक्राइशन बाता है और इन देपोज्चेन गयरी उसकी मौत की सुरत में इस लीगल ये उसका जो करूनी वारस है शेल एट अट एट अनि टाइम एपॉर एक्साइर अट पीरिट ने प्रिस्क्राइ by rules by prescribed be entitled अब जो किसी ने जमा करवाया खास टाइम के लिए government उसको दुबार बहार कर दिया हुई इसी mean violence के death हो गई जिसका कानूनी वारश है वो फिर entitled होगा उसको receive back करने के लिए anything so deposited the possession of which by him or his legal here has become lawful and to dispose or authorize the disposal or anything so deposited by sale or otherwise to any other person whose possession of the same would be lawful and to receive the proceeds of any such sale जिसाल के तो अपर government क्या किया किया कहा कि असला जमा करा हो तो माम ने जमा कराया meanwhile किसी बंदे के death होगी government दोबारा जो license बहाल कि तो वो असला वसूल कर सकता है और government कहते है कि आपको इसके मतले कि पैसे देना चाहती है government तो आप उसके procedures जो है उसके बगायाजात जो है वो उसके करनोनी वारस उसको वसूल कर सकते हैं provided that nothing in this subsection अगर किसी चीज़ को जबती कर लिया है तो फिर उसकी कोई आपको जो है वोरी बरस्मेंट रिटर्न वगरा नहीं दिया जाएगा anything deposited under subsection 1 and not returned or disposed of under subsection 2 which within the prescribed period there refers to shall be fortified to the government government में कहा है कि अब इतने अर्से के तक आप इसको हम आपको वापस देंगे अगर वो government ने वापस नहीं दिया आपको तो वो समझा जाएगा जब आपको जब कर लिया है government में make rules consistent with this ordinance which ordinance के साथ मिलते जुलते हो यानि के मुतजाद ना हो for carrying into effect the provisions of this section अभी section को implement करने के लिए government क्या कर सकती है rules बना सकती है in particular and without prejudice to the generality of the foregoing provision government made by and rules prescribed the conditions subject to which arms ammunition or military stores may be deposited with the license dealers license dealers के पास अपने असला लेकर कैसे जाना है उस किसम के rules बना देगी and the period after the expiry of which things deposited as a foresight shall be fortified under subsection 3 अब अगर जो time दिये गए था आपको कि सब्सक्राइब उस डेट तक जमा करा देंगर आपने जमा नहीं कराया वो तो four feet है उनको फिर four feet कैसे किया जाएगा कैसे जाएगा इसके लिए government rules बना सकती है chapter 5 license को deal करता है आज के लिए हमारा lecture यही तक है चला मैं इसका नहीं है वो दो वारा रिकार्ड करोंगो बाश्यों परिया